इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Prevobacto tablet is a combination medicine that is used to treat various types of bacterial infections. यह सूक्ष्म जीवों को बढ़ने से रोकने के लिए सूक्ष्म जीवों के खिलाफ लड़ता है और संक्रमन को अधिक फैलने से रोकता है. Prevobacto tablet is a prescription medicine. इसे डॉक्टर की पर्ची के अनुसार लेने की सलाह दी जाती है. इसे खाने के साथ या बिना खाय लिया जा सकता है. लेकिन बहतर प्रभाव सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए. बताय गई डोस से अधिक न ले क्योंकि ऐसा करने से आपके शरीर पर नुकसान दायक असर हो सकता है. अगर आप एक खुराक लेना भूल जाते हैं, तो याद आने पर इसे तुरंट ले. अगर आप बहतर महसूस कर रहे हैं, तो भी इलाज का कोज पूरा किया जाना चाहिए. इलाज को अचानक से बंद करना दवा की क्षमता पर असर डाल सकता है. अगर इन में से कोई भी साइड इफेक्ट बढ़ जाते हैं, तो आपको तुरंट अपने डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए. अगर आपको किसी अलजिक रियेक्शन, यानि की चिकते, खुजली, सूजन, सांस, फूलना, आदिक का अनुभव होता है, तो आपको तुरंट चिकित सकिया मदद लेनी चाहिए. इस दवा को लेने से पहले, अगर आप किसी भी स्वास्थि समस्या के लिए कोई दवा ले रहे हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्ष करना चाहिए. शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यधिक बेहोशी हो सकती है आमतोर पर यह आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को प्रभावित नहीं करता है लेकिन यदि आपको नींद आ रही है या चक्कर आ रही है तो आपको ड्राइव नहीं करना चाहिए ठीक होने की रफ्तार बढ़ाने के लिए आपको पर्याब ताराम करना चाहिए साथ ही सेहत के लिए अच्छा आहार भी लेना चाहिए और खूब सारा पानी पीना चाहिए आपके शरीर पर इस दवा के असर को जानने के लिए आपका डॉक्टर कुछ लेबोरेटरी और डाइगनॉस्टिक टेस्ट के लिए कह सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद